Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में फॉर्म फिल करके आपको बताने जा रहे हैं जो कि निकाली गई है DMRC Jodhpur की तरफ से वेरियस पोस्ट पर वैकेंसीज आउट की गई है। तो इसका जो ऑफलाइन फॉर्म है गाइस, इसका ऑफलाइन फॉर्म कैसे फिल करना है और क्या-क्या रिलेवेंट डॉक्यूमेंट के साथ आपको सेंड करनी है, कहाँ पे सेंड करनी है, टोटली प्रोसेस हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। गाइस आपने DMRC Jodhpur की वैकेंसीज वाली डिटेल्स वाली वीडियो आप सबने नहीं देखी है तो डिटेल्स वाली वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, जो कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। उसके बाद आपको पता चलेगा आप एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए कि नहीं हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर लीजिएगा। आप चाहें तो हमारे जो इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं और Success Dilip आपका जो यहाँ पे टेलीग्राम चैनल है उस पर भी फॉलो कर लीजिएगा, रिलेवेंट जो पीडीएफ के साथ और यहाँ पर मिलती रहती है। तो फाइनली गाइस ये रहा एप्लीकेशन फॉर्म जो कि ऑफलाइन है, इसको पूरा आपको फिल करनी है। सबसे पहले प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा, एक कॉपी निकालिएगा और एक एक का जेरोक्स ले लीजिएगा। प्रिंट आउट निकाल लेने के बाद आपको क्या करना है, इस पर आपको फिल करनी है। फिल करने के बाद रिलेवेंट डॉक्यूमेंट के साथ इसको स्कैन करना है और एक ईमेल आईडी मैं बताने जा रहा हूँ उस पर आपको सेंड करनी है। तो चलिए उसके बाद आपको फिल करनी है, पहले जेरोक्स में फिल कीजिएगा उसके बाद ओरिजिनल में। नेक्स्ट है यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म। एप्लीकेंट यहाँ पर सबसे पहले आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उस पोस्ट का नाम आपको देना है। और आप ये कैसे पता चलेगा, जब तक आप डिटेल्स वाली वीडियो नहीं देखेंगे तब तक आपको नहीं पता चलेगा कि कौन सी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हो और कौन सी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, तो वो देख लीजिएगा। और जो भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं पोस्ट का नेम आपको फिल करनी है। पोस्ट कोड आपको सेंटर में दिखाई दे देगा, जैसे रिक्रूटमेंट यहाँ पे नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन डाउनलोड कीजिएगा, जस्ट उसके नीचे पोस्ट कोड आपको नजर आएगा, पोस्ट कोड आपको एंटर कर देनी है। उसके बाद नेम ऑफ the project, आपका प्रोजेक्ट क्या, मैं गाइस ऑफिशियल आपको दिखा देता हूँ, वैसे आपको प्रोजेक्ट समझ में नहीं आएगा। जैसे कि आपने फील्ड वर्कर की आप अप्लाई करना चाहते हैं तो ये यहाँ पे ऊपर में दिखाई देगा नेम ऑफ प्रोजेक्ट, ये आपको फील्ड वर्कर की प्रोजेक्ट है, आपको देख रहे हैं, देख सकते हैं वही प्रोजेक्ट यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको जो है वहाँ पे फिल करनी है। अगर यहाँ आप टेक्नीशियन थर्ड और एमटीएस के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ये रहा आपका दोनों के लिए प्रोजेक्ट, आपको ये फिल करनी है, तो ध्यान रखिएगा। और वही प्रोजेक्ट आपको सेम टू सेम वहाँ पे फिल कर देनी। तो देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी स्पेस है, आराम से छोटे छोटे से भी फिल कीजिएगा अक्षरों में तो आराम से फिल हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे आना है, अब अपने बेसिक डिटेल्स फिल करनी है। सबसे पहले अपना नाम फिल करना है, जो भी फिल कीजिएगा कैपिटल लेटर में फिल कीजिएगा और टेंथ के मार्कशीट बेसिस पे फिल कीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे फादर्स नेम फिल करना है आपको, डेट ऑफ बर्थ आपको सेलेक्ट करनी है। डेट ऑफ बर्थ आपको ऐसे फिल करना है जैसे कि 10 है, उसके बाद अप्रैल है तो 04 और उन्नीस सौ अंठानवे तो 1998 आपको इस तरह से देनी है। इसके बीच में कोई भी स्लैश वगैरह आप कुछ नहीं लगाइएगा। नेक्स्ट अब बात करते हैं प्रेजेंट एज, आपकी कितनी एज हो रही है ये दे दीजिएगा, जैसे कि ईयर कितनी है, मंथ कितनी हो रही है, कितने दिन का हो चुके हैं आप अभी। जेंडर आपको सेलेक्ट करनी है, आप मेल है फीमेल है या फिर ट्रांसजेंडर, जो भी आप फिल कर देना है सेलेक्ट कर दीजिएगा। और ब्रैकेट में यहाँ पर लिख दीजिएगा, जैसे कि मेल है तो एम कर देना है, फीमेल है तो एफ कर देना है, ट्रांसजेंडर तो टी कर देना है ट्रांसजेंडर के लिए।
नेशनलिटी आपका जो भी है इंडियन सेलेक्ट कीजिएगा। S T S C O B C आप जो भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं सिंपली आप इसमें टिक कर लेना है। Next are you physically handicapped, क्या आप यहाँ पर जो है वो विकलांग हैं? यदि येस हैं तो येस पे टिक करनी है, नहीं है तो नो पे करनी है। नेक्स्ट एड्रेस फॉर क्रॉसपॉन्डेंस, यानी कि क्रॉसपॉन्डेंस एड्रेस आपको यहाँ पे फिल करनी है, यानी कि प्रेजेंट एड्रेस आपका जो भी है वो फिल कर देनी है, नहीं दे नहीं जहाँ पर आप पोस्टल एड्रेस करना चाहते हैं। यहाँ पे अपनी मोबाइल नंबर, फ़ोन नंबर जो भी होगा एंटर कर दीजिएगा। Email ID, mobile number, email ID काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो जो भी फिल कीजिएगा टोटली वर्किंग होना चाहिए, आपका मोबाइल और ईमेल आईडी वर्क करना चाहिए, एक्टिव होना चाहिए, वही फिल करना है। क्वालिफिकेशंस की डिटेल्स यहाँ पर आपको फिल करनी है। सबसे पहले टेंथ की डिटेल्स, कौन से बोर्ड से या फिर यूनिवर्सिटी से आपने पास किया है, कब आपने पास किया है, 2014 2016 जो भी फिल कर देना है। मार्क्स कितने थे आपके टोटल, ये आपको यहाँ पे परसेंटेज में देनी है। मेजर मेजर कौन कौन से सब्जेक्ट थे, हिंदी इंग्लिश जो भी होगा वो दे दीजिएगा। अब आती है ट्वेल्थ क्लास की डिटेल्स, यहाँ आपको ट्वेल्थ क्लास की डिटेल्स फिल करनी है, कौन से यूनिवर्सिटी से बोर्ड से पास किया, जैसे कि मैं झारखंड बोर्ड से पास किया, 2016 में पास आउट किया, जो भी आपका होगा वो फिल कर देना है। कितना परसेंटेज लाया, जैसे कि यहाँ पे 85, 95 या फिर 75, 43 जो भी परसेंटेज होगा फिल कर दीजिए। मेजर सब्जेक्ट क्या था वो आपको देनी है। ग्रेजुएशन की डिग्री है आपके पास तो बिल्कुल इसी तरह से ये भी फिल कर दीजिएगा। पीजी किए हैं ये भी फिल कर देना है। अदर क्वालिफिकेशन जैसे आईटीआई डिप्लोमा किए हैं तो इसके अनुसार यहाँ पर भी आप फिल कर सकते हो। यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर आपको फिल करनी है in medical council of India या फिर किसी भी स्टेट द्वारा, लेकिन ये सिर्फ स्टाफ नर्स यानी जो कि नर्सिंग के लिए अप्लाई कर रहे हैं सिर्फ उन्हीं के लिए है, अदरवाइज़ के लिए नहीं है। तो अदरवाइज़ कोई भी स्टूडेंट फिल नहीं कीजिएगा, लेकिन नर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको फिल करनी है। अब आती है एक्सपीरियंस की, जो भी यहाँ पर कितने भी कैंडिडेट यहाँ पर जिन्होंने आप यहाँ पे फील्ड वर्कर के लिए या फिर जो भी पोस्ट के लिए एमटीएस के छोड़कर अप्लाई कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर जो है एक्सपीरियंस देना अनिवार्य है। दो साल का जिसमें मांगा गया डिप्लोमा, तो रिलेवेंट आपको फिल करनी है। नेम ऑफ इंस्टीट्यूशन कहाँ से आपने किया है और डिजिग्नेशन आपकी क्या थी, कौन सी पोस्ट आपको मिली थी वहाँ पर और कहाँ से किया है, आप देख सकते हैं। पे स्केल आपको कितनी मिलती थी वहाँ पर, कब से किया है और कब तक किया है, ये आपको देनी है। यानी कि 2016 से जैसे स्टार्ट किया तो 2016 देनी है और ख़त्म किया 2019 में तो 2019 यहाँ पे फिल करनी है। यानी कि ड्यूरेशन ईयर मंथ डेज आपका जो भी होगा टोटली यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। दो साल तीन महीना चार दिन कितना आपने काम किया। उसके बाद नेचर ऑफ वर्क परफॉर्मेंस यानी कि आपकी नेचर क्या थी काम का, ये आपको ब्यौरा यहाँ पर फिल कर देनी है गाइस। नेक्स्ट आपका कोई भी और एक्सपीरियंस है तो इसी तरह से फिल करनी है। एक्स्ट्रा आप एक्सपीरियंस जो भी होगा डेटा फिल कर दीजिएगा। याद रखिएगा आप जहां पर भी अप्लाई कर रहे हैं, किसी भी एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर रहे हैं लाइफ में, तो आपकी जो भी क्वालिफिकेशंस है और जो भी एक्सपीरियंस है सभी फिल कीजिएगा। इतना आपको ध्यान होना चाहिए। अगर वहाँ पे स्पेस दिया जा रहा है फिल करने के लिए तो ज़रूर फिल कीजिएगा।
नेक्स्ट आपको आता है यहाँ पर knowledge of computer application if any please attach certificate diploma degree. आपके पास जो भी नॉलेज है आपको बेसिक डिटेल्स वाइज यहाँ पे फिल कर देनी है और उसके साथ इसको सर्टिफिकेट या फिर डिप्लोमा सर्टिफिकेट इसके साथ अटैच भी करनी है। टाइपिंग स्पीड ऑफ कंप्यूटर की आपका क्या रहने वाला है ये आपको दे दीजिएगा। इसमें क्या कितनी टाइपिंग स्पीड है आपको नोटिफिकेशन एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा कितना मांगा गया है इसमें। यहाँ पे दो रेफरेंस आपको देना पड़ेगा guys, well known with applicant work, जो वहाँ पे आपने कर रहे हैं काम वहाँ पे कोई भी रेफरेंस आप दे सकते हैं। ऑक्यूपेशन कहाँ पर था अभी है या फिर पोजीशन में है, उसके बाद वहाँ का एड्रेस और टेलीफोन नंबर या फिर ईमेल आईडी यहाँ पर दे सकते हैं। दोनों में फिल कर देनी ये ज़रूरी है, इसके बिना एलिजिबल नहीं हो तो ये ज़रूर फिल कीजिएगा, ऐसी बात नहीं है कि इसे आप छोड़ दीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे फिल करने के बाद आपको नीचे आना है और नीचे आने से पहले आपको रिसेंटली पासपोर्ट साइज फ़ोटो है जो कि यहाँ पे पहले चिपकाना है। चिपकाने के बाद आपको बेसिकली नीचे आइएगा और यहाँ से प्लेस आपको दे देना है कहाँ से आप अप्लाई कर रहे हैं। उसके बाद डेट आपको फिल करनी है, अपना सिग्नेचर और नेम दोनों सिग्नेचर ऊपर कीजिएगा और अपना नाम जो है वो नीचे लिखिएगा। इसको फिल करने के बाद एक बार चेक कर लीजिएगा, टोटल सही लगे तो आप ओरिजिनल में फिल कर लीजिएगा। अब नीचे एक और परफॉर्मा आपको नज़र आएगा जो कि ओनली ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वालों के लिए आपको फिल करनी है, इनकम सर्टिफिकेट है तो उनको ये फिल करनी है। उसके बाद इसको स्कैन करना है और आपके साथ जितने भी रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, टेंथ का सर्टिफिकेट हो गया, मार्कशीट हो गया और आपका प्रोविजनल सर्टिफिकेट, उसके बाद जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन आपने फिल किए यहाँ पर टोटली उनका सर्टिफिकेट, एक आईडी कार्ड जैसे कि वोटर कार्ड, आधार कार्ड किसी की आप दे सकते हो। उसके बाद रिसेंटली पासपोर्ट साइज फ़ोटो आप एक बार चिपका देना वो भी, और दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो इसको सेंड करनी है गाइस। और सभी को जेरोक्स करके सेल्फ अटेस्टेड यानी कि खुद का सिग्नेचर कर लीजिएगा उसमें। उसके बाद यहाँ पर स्कैन करना है जो भी सिग्नेचर वगैरह आपने जो भी फॉर्म फिल किया, सिग्नेचर करने के बाद पीडीएफ बनानी है सबकी और यहाँ पर इस ईमेल आईडी में आपको सेंड करनी है। ये रहा आपका ईमेल आईडी, कब से कब तक या तो 21 सितंबर से पहले आपको सेंड कर लेनी है। तो बस इतना सारा ही प्रोसेस है गाइज इसका फॉर्म फिल के लिए। होपफुली मैंने केयरफुली बताया, आप सबको समझ आ चुका होगा। फिर भी कहीं पर भी डाउट लगे, प्रॉब्लम लगे तो आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो आपको पसंद आई हो लाइक करें, इसे अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें। आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।